Hello and welcome all of you. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक टॉपिक के बारे में जिसका नाम है फिक्स डोज कॉम्बिनेशन, जिसे शॉर्ट फॉर्म में एफडीसी भी कहा जाता है। अभी इस फिगर पे से आप देख सकते हैं कि क्या होता है fix dose combinations. Two or more drugs in a fix dose ratio, दो से ज़्यादा ड्रग एक फॉर्मुलेशन में हो और फिक्स्ड डोज में हो तो उसे फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन कहते हैं। सिंपल है, पहले फिक्स्ड डोज है मीन्स और कॉम्बिनेशन है। Combination means more than two drug, दो ड्रग हो, तीन हो, चार हो या दो से ज़्यादा कितनी भी ड्रग्स हो, लेकिन उसको फिक्स्ड डोज में हो, उसका डोज फिक्स हो और उसको कंबाइन करके एक नया ही फॉर्मुलेशंस बनाया जाए जिसे बोलते हैं हम लोग फिक्स डोज कॉम्बिनेशन। जैसे यहाँ पे ड्रग ए है, ड्रग बी है और ड्रग सी है। ड्रग ए का 600 हंड्रेड एम जी डोज है, इसका 200 एम जी डोज है, इसका 300 एम जी डोज है और तीनों को कंबाइन करके एक ड्रग बनाया गया है, ठीक है। सो इसे हम बोलते हैं फिक्स डोज कॉम्बिनेशन। तो पेशेंट को तीन दवाई लेने की बजाय अब सिर्फ एक ही दवाई लेनी पड़ेगी, तो बेहतर है। तो इसीलिए हम लोग देखेंगे कि क्या है फिक्स डोज कॉम्बिनेशन के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो एडवांटेजेस एज कॉमन लॉजिकल चीज़ है कि बहुत कन्वीनियंट होगा, पेशेंट का कंप्लायंस बढ़ जाएगा, मीन्स कि पेशेंट कभी ड्रॉप नहीं करेगा, वो, वो, वो बेहतर रहेगा, वही डॉक्टर के पास जाएगा, वो डॉक्टर तीन गोली की बजाय एक ही गोली देने को रह रहे हैं, ठीक है। तो पेशेंट का कंप्लायंस बढ़ जाता है, स्पेशली क्रोनिक डिसीजेस में। जो भी क्रोनिक डिसीज है, जैसे मान लीजिए हाइपरटेंशन है या डायबिटीज़ है, तो ऐसे जो क्रोनिक डिसीज़ में आपको ना लॉन्गर टाइम के ट्रीटमेंट के लिए ज़रूरत पड़ती है, पेशेंट को दवाई लॉन्गर टाइम के लिए लेनी पड़ती है। तो उस टाइम पे अगर आप दो तीन गोली लोगे तो शायद चांसेस है कि पेशेंट थक जाए और फिर वो बहुत लेज़ी हो जाए, केयरलेस हो जाए और वो ना ले। इसी टाइप के क्रोनिक डिसीज़ में अगर आप एक ही टैबलेट लो, जैसे आप बोल दीजिए उनको कि सुबह में उठ के एक टैबलेट लेनी है या रात को सोते वक्त एक टैबलेट लेनी है, तो उसके लिए बहुत ईजी हो जाता है वो। तो क्रोनिक डिसीज़ में लॉन्गर टर्म के लिए भी वो ले सकता है, तो इसे हम कहते हैं पेशेंट कंप्लायंस। तो इससे पेशेंट कंप्लायंस बढ़ता है। दूसरा चीज़ है सिनर्जिस्टिक एक्शन, जो हमने अभी अभी फार्माकोडायनेमिक में डिस्कशन किया कि सिनर्जिस्टिक क्या होता है। सिनर्जिस्टिक मीन्स एक प्लस एक पाँच, इसे सिनर्जिस्टिक कहते हैं। सिंपल टर्मिनोलॉजी में समझाऊँ तो दो, अगर दो ड्रग आप कंबाइन करते हो तो उसका इफेक्ट दोनों के कॉम्बिनेशन से भी काफ़ी बढ़ जाएगा। Generally one plus one two होता है, लेकिन ये टू से भी ज़्यादा होगा दोनों ड्रग कंबाइन करने के, तो बोलते हैं कि इसको सिनर्जिस्टिक एक्शन। तो कुछ कॉम्बिनेशन ऐसे होते हैं जो कंबाइन करने से हमको ऐसा सिनर्जिस्टिक एक्शन मिलता है, जैसे हमने वहाँ पे डिस्कस किया था जो एंटीबायोटिक्स है जैसे सल्फामेथोक्साजोल और ट्राईमिथोप्रिम, लीवोडोपा, कार्बिडोपा हम लोग यूज़ करते हैं पार्किंसनिज्म के पेशेंट में। कुछ एग्जाम्पल्स आप याद रख सकते हैं। तो ऐसे जो कॉम्बिनेशन है इनको फिक्स डोज कॉम्बिनेशंस में देने से बहुत एडवांटेज होता है। तीसरा चीज़ है कि एडिटिव इफेक्ट्स, राइट। एक सिनर्जिस्टिक इफेक्ट हो गया और एक हो गया एडिटिव इफेक्ट। एडिटिव इफेक्ट्स में सिंपल है लेकिन एडिटिव इफेक्ट आता है one plus one is equal to two. So दोनों अगर सिंगल देते हो तो उसकी इफेक्ट वन और वन रहती है, और जो कंबाइन करके देते हो तो टू इफेक्ट मिलता है, हमको एडिटिव इफेक्ट मिलता है, डबल बेनिफिट मिलता है। तो इसीलिए कई कबार कुछ ड्रग का कॉम्बिनेशन एडिटिव इफेक्ट प्रोड्यूस करता है, जैसे एम्लोडिपिन और एटेनोलॉल। तो ऐसे कॉम्बिनेशंस को भी आप कंबाइन करके दे सकते हो एक फॉर्मुलेशन बना के। कई कबार क्या होता है कि एक ड्रग दूसरे ड्रग की साइड इफेक्ट को काउंटर कर देता है, ठीक है, साइड इफेक्ट एक ड्रग दूसरे ड्रग की साइड इफेक्ट को कम कर देता है। जैसे यहाँ पे मान लीजिए एक थायजाइड नाम का एक डायूरेटिक ड्रग है, वो क्या करता है कि बॉडी में से पोटेशियम निकाल देता है बाहर, ठीक है। तो अगर उसके साथ एक दूसरी ड्रग कंबाइन किया जाए पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक, वो क्या होगा कि पोटेशियम को बाहर निकलने से बचाएगा। तो अभी ये एडवांटेज क्या होगा दोनों का कि एक पोटेशियम बाहर निकालता था, एक पोटेशियम बाहर नहीं निकालता है, तो जो पोटेशियम का जो लेवल है वो मेंटेन हो जाएगा, पोटेशियम पे कोई असर नहीं आएगा। तो इसकी जो साइड इफेक्ट्स है वो काउंटर हो जाती है ये मेडिसिन से। तो ऐसी मेडिसिन आप कंबाइन करके दे सकते हो, उसका एडेड एडवांटेज तो है ही, लेकिन उसके साथ साइड इफेक्ट को भी वो काउंटर कर देते हैं। कभी कभार ट्यूबरक्यूलोसिस के जो पेशेंट्स होते हैं या S I H I V के जो पेशेंट्स होते हैं कि उनमें क्या होता है कि आपको कभी भी सिंगल ड्रग नहीं देना होता है। ऐसे जो क्रोनिक इन्फेक्शंस होते हैं इनमें आप कभी भी सिंगल ड्रग्स यूज़ नहीं करना होता है। क्यों? क्योंकि there are chances of resistance, ठीक है। रेजिस्टेंस के बारे में एंटीबायोटिक में डीप में पढ़ेंगे क्या होता है। रेजिस्टेंस में एक प्रकार का टॉलरेंस ही कह लीजिए कि जिसमें जो बैक्टीरिया है वो अब वो एंटीबायोटिक से किल नहीं होंगे। अगर आप लॉन्ग टर्म एक्सपोजर एक ही दवा का दे रहे हो पेशेंट को, स्पेशली कुछ कुछ दवाइयों में जैसे एंटीबायोटिक्स हो गया, तो फिर बैक्टीरिया अब थोड़े स्मार्ट हो जाएंगे और कुछ मैकेनिज्म ढूंढ निकालेंगे कि जिससे बच सके। तो उसी लिए एंटीबायोटिक का असर धीरे धीरे कम होने लगेगा, तो उसे हम लोग बोलते हैं रेजिस्टेंस। तो अगर एक ही दवाई देते हैं, सिंगल दवाई, तो इससे रेजिस्टेंस के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसीलिए हम क्या करते हैं कि जो इन्फेक्शंस ऐसे टीबी और H I V infections, chronic infections होते हैं, इसमें आपको तीन चार दवाई या एटलीस्ट दो दवाई या तीन दवाई को मिक्स करके देना पड़ता है, ठीक है। <clears throat> तो इस टाइम पे अगर आप ये दो या तीन दवाई जो है उनका आप एफडीसी बनाओगे, फिक्स डोज कॉम्बिनेशन, तो पेशेंट को भी इजी रहेगा क्योंकि क्रोनिक डिसीज़ है और उसका रेजिस्टेंस का भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। तो कॉम्बिनेशन से क्या होता है, एक तो साइड इफेक्ट्स कम होता है और रेजिस्टेंस का चांसेस भी कम होता है। तो ये सब तो हमने देख लिया कि क्या एडवांटेजेस है। अब देखते हैं क्या डिसएडवांटेजेस है। तो डिसएडवांटेज ये है कि कई कभार प्रिस्क्राइबर्स एफडीसी प्रिस्क्राइब करने के लिए बहुत तत्पर रहते हैं और इससे क्या होता है कि कभी कभार पेशेंट को एक्चुअली ज़रूरत नहीं होती कोई मेडिसिन तो भी चली जाती है। फॉर एन एग्जांपल, मैं सिंपल एग्जांपल दूँ कि पेशेंट को बी ट्वेल्व डेफिशिएंसीज है, ठीक है, और डॉक्टर कई बार प्रिस्क्राइब करता है वो बी कॉम्प्लेक्स मेडिसिन। अब बी कॉम्प्लेक्स में क्या होगा कि बी ट्वेल्व भी होगा, बी सिक्स भी होगा, बी वन भी होगा, सब विटामिन आ जाएंगे। अब पेशेंट को ज़रूरत है सिर्फ बी ट्वेल्व की और प्रिस्क्राइब किया गया है सब बी कॉम्प्लेक्स, तो ज़रूरत नहीं है। तो इससे क्या होगा कि जो अननेसेसरी मेडिसिन भी पेशेंट के अंदर चली जाएगी। इससे क्या होगा कि पेशेंट के ऊपर कॉस्ट का बर्डन भी बढ़ेगा, वो ज़्यादा महंगी होगी दवाइयाँ, ठीक है, और चांसेस है कि साइड इफेक्ट्स या इंटरेक्शंस के चांसेस भी बढ़ जाए। तो ज़रूरत नहीं होती वो भी दवाइयाँ एफडीसी अगर होता है तो उसमें प्रिस्क्राइब हो जाती है। दूसरी चीज़ ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे फिक्स्ड डोज रहता है, डोज फिक्स्ड होता है, तो हम लोग एडजस्ट फिर डोज को करना बहुत ही डिफिकल्ट होता है। जैसे एक एग्जांपल में देख लिया कि ड्रग ए का 200 हंड्रेड और ड्रग बी का 400 हंड्रेड अब ये आप और एक फिक्स डोज कॉम्बिनेशन, एक कॉम्बिनेशन बना है, तो अभी क्या है कि आप इसको फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है आपके पास डोज एडजस्टमेंट की। अगर आप एक ही मेडिसिन यूज़ करते तो आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी रहती है। अगर ड्रग ए का आपको 200 में से 100 करना है तो आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी है, लेकिन यहाँ पे आपने फिक्स डोज कॉम्बिनेशन यूज़ किया है तो आपके पास डोज एडजस्टमेंट का फैसिलिटी और फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, right. Time course of action different. अगर आपने दो ड्रग कंबाइन किया है ए और बी, तो ए का जो फार्माकोकाइनेटिक है वो बी से मैच होना चाहिए, अगर नहीं होगा तो डिफिकल्टी होगा। जैसे ए का टी हाफ फाइव आवर्स है, ड्रग ए का टी हाफ फाइव आवर्स है और ड्रग बी का टी हाफ है, है वो दो आवर्स है, तो अब ऐसी ड्रग को कंबाइन करके कोई मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि क्या है कि दोनों का टी हाफ फार्माकोकाइनेटिक डेटा अलग है। आप इसी इसी ड्रग को कंबाइन कर सकते हो जिसका फार्माकोकाइनेटिक डेटा कंपैरेटिवली मैच हो रहा हो। तो यहाँ पे क्या होता है कि इसीलिए टाइम कोर्स ऑफ एक्शन भी अलग अलग आएगा। अभी क्या है कि ए का एक्शन ज़्यादा टाइम रहेगा लेकिन बी का एक्शन चला जाएगा, तो कोई मतलब नहीं है। तो ऐसे कॉम्बिनेशंस का कोई मतलब नहीं होता है। सो ये एक डिसएडवांटेज है। दूसरा क्या होता है कि जब भी बॉडी में कुछ रीनल फंक्शन या लीवर फंक्शन अफेक्ट होते हैं तो वो दोनों कॉम्बिनेशन जो जो कॉम्बिनेशन में जो जो भी ड्रग होती है उसको अलग अलग तरीके से अफेक्ट करते हैं। तो इसीलिए हमने डिस्कशन किया कि फार्माकोकाइनेटिक डेटा उसका मैच होना चाहिए। दूसरी चीज़, अभी मान लीजिए कि एक कॉम्बिनेशन है, वो कॉम्बिनेशन में आपने ड्रग ए और ड्रग बी को कंबाइन किया है, अभी पेशेंट को कोई साइड इफेक्ट हुआ, तो साइड इफेक्ट मान लीजिए कि ए कंपोनेंट की वजह से हुआ, तो अभी क्या होगा, आपको पूरा जो फिक्स डोज कॉम्बिनेशन है वही पेशेंट को देना बंद करना पड़ेगा। सो ड्रग बी का भी अब रोल चला जाएगा, तो पूरा फिक्स डोज कॉम्बिनेशन ही वेस्ट हो जाएगा। तो अगर साइड इफेक्ट्स होता है एक ड्रग से तो दूसरा ड्रग भी वेस्ट हो जाता है, तो अभी क्या है कि पूरा फिक्स डोज कॉम्बिनेशन वेस्ट हो जाता है। इंडिविजुअलाइज करते हैं तो अपने पास फ्लेक्सिबिलिटी रहता है कि चलो ए से साइड इफेक्ट हुआ तो अपने को एक, एक ही जगह पे अब सी देना है, लेकिन बी तो कंटिन्यू रखना ही है।
तो ये चीज़ का डिसएडवांटेज यहाँ पे रहता है। Contra indication to one component, एक कंपोनेंट से कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशन हुआ तो पूरा एफडीसी होल प्रोडक्ट वेस्ट हो जाएगा। दूसरी चीज़, अगर एडवर्स ड्रग रिएक्शन हुआ भी एक एक फिक्स डोज कॉम्बिनेशन से, आपको पता ही नहीं चलेगा कि ए कंपोनेंट से हुआ या बी कंपोनेंट से हुआ, क्योंकि उसमें फिक्स डोज में है, किससे हुआ वो लगाना बहुत कंपेरेटिवली मुश्किल होगा, तो वो भी एक इश्यू अराइज होता है। तो होपफुली आप लोग समझ गए होंगे फिक्स डोज कॉम्बिनेशंस के बारे में।